स्कूल जाना है अब नहीं?
हाँ।
कब जाओगे?
आज।
जब खुलेगा, है ना? तो मुझे एक चीज बताओ कि जब पहले जाते थे तब तो घर वाले कह रहे हैं कि वहां रो रो के इसने बुरा हाल किया, कहता मैंने स्कूल जाना ही नहीं है। अब जाना है नहीं?
हाँ।
या आप भी स्कूल जाके रोना शुरू कर दोगे?
ना।
क्योंकि आपको मैं बता रहा हूं कि सबसे ज्यादा नुकसान स्कूल एजुकेशन विभाग में इन बच्चों को हो रहा है जो नए बच्चे हैं, जिनको स्कूल जाकर पढ़ना है, जिनको स्कूल जाकर सब कुछ सीखना है, जिनको मैनर्स सीखने हैं, उठना बैठना बात करना, ये सब कुछ जो है एक कंट्रोल्ड एनवायरनमेंट, जब तक आप टीचर की टीचर की छत्र छाया में नहीं रहते तो बड़ा मुश्किल है। अच्छा, कितने दिन स्कूल गए थे?
दो दिन।
बस दो दिन?
हाँ।
क्या किया था वहां स्कूल में दो दिन?
पढ़ाई।
पढ़ाई? ये तो कहते हैं सारे आप रो रहे थे।
ना।
अच्छा, ये झूठ बोल रहे हैं? हैं? अच्छा, आप सच बोल रहे हो या ये झूठ बोल रहे हैं? या आप झूठ बोल रहे हो तो ये सच बोल रहे हैं?
सच बोल रहे हैं।
कौन, ये या मैं?
ये।
ये क्या आपने रोया धोया था उस दिन? हैं? देखो जी, सच्ची बात बेचारे ने बता दी कि जी मैं जब स्कूल गया था तो स्कूल जाकर मैंने ठीक ठाक रोना वोना रोना डाला था। ये होता है नर्सरी क्लास में जब आपकी एडमिशन होती, मेरी भी जब एडमिशन हुई थी, मुझे मुझे भी मम्मी सुनाते हैं कि भाई कम पहले पंद्रह दिन तो तूने रोना धोना ही डाला था। और उसके बाद एक टीचर होती थी, अगर वो स्कूल जाती तो मैं स्कूल जाता, अगर वो स्कूल नहीं जाती तो उस दिन मेरी छुट्टी होती। <laughs> तो बच्चों का ऐसा ही रहता है कि बच्चे जब पहली पहली बार स्कूल जाते हैं, रोते हैं, चिल्लाते हैं, चीखते हैं, शोर करते हैं, फिर आहिस्ता आहिस्ता माँ बाप उनको कन्विंस करते हैं कि आपको पढ़ाई करनी है। तो यही कुछ यूनिस ने भी किया। स्कूल जब गए तब रोया धोया, लेकिन अब अफसोस ये कि स्कूल बंद है। ए फॉर क्या होता है?
Apple.
B for?
Ball.
C for?
Cat.
क्या बात है। अच्छा मुझे बताओ, वन टू थ्री भी आता है? सुनाओ जरा।
One two three four five six seven eight nine ten.
हम्म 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 हम्म। मुझे बताओ, पढ़ाया ये किसने पढ़ाया आपको?
मम्मी.
अच्छा, ये मम्मी ने पढ़ाया है। तो और नहीं पढ़ाती है? बहनें नहीं पढ़ाती है आपको?
हाँ।
पढ़ाती हैं? अच्छा मुझे बताओ, मार भी पड़ती है?
ना।
कोई नहीं पीटता? पक्का नहीं? कोई मुझे सुना रहा था, कहते कभी कभी बीच बीच में यूनुस को पड़ भी जाती है थोड़ी सी। है?
ना।
बिल्कुल नहीं। अच्छा अच्छा यूनुस मुझे एक चीज बताओ, कोई पोएम आती है? जरा सुनाओ पोएम, सुनाओ सुनाओ कोई पोएम।
कौन सी पोएम आती है?
कोई नहीं।
वो नहीं, कोई कोई पोएम नहीं आती। वो early to bed and early to rise भी नहीं आती। अच्छा, वो क्यों नहीं आती? पढ़ी ही नहीं अभी। चलो जी, ये यूनुस हैं जी, ये नर्सरी क्लास में उन्होंने ज्वाइन किया था। हाँ, यूकेजी में। अच्छा, यूकेजी में, आज यूकेजी में है, आज यूकेजी में है और ये सारी पढ़ाई घर में हुई है और ये सारी पढ़ाई घर वालों ने कराई है, ये सारी पढ़ाई माँ बाप ने कराई है और इन भाई बहनों ने कराई है। यही इस एजुकेशन सिस्टम के साथ हो रहा है कि इस उम्र के बच्चे, जिन बच्चों को बहुत ज़्यादा केयर की, जिन बच्चों को बहुत अच्छे एनवायरनमेंट की और जिन बच्चों को क्लासरूम के एनवायरनमेंट की ज़बरदस्त ज़रूरत है, इन बच्चों को पिछले डेढ़ साल से पता ही नहीं है क्लासरूम क्या चीज़ होती है। और अगर इसी तरीके से और एक छः महीने या साल इसी तरीके से इन बच्चों को क्लासरूम के बारे में कुछ न पता चला, जब ये फर्स्ट में, सेकंड में या थर्ड में स्कूल जाएंगे तो इनको दोबारा से रीओरिएंट करना, इनको दोबारा से सब कुछ सिखाना, इनको ये बताना ये क्लासरूम है, इनको ये बताना यहाँ पे पढ़ाई करनी है, इनको ये बताना कि क्लासरूम का माहौल कैसा होता है, बड़ा मुश्किल काम होगा। Jammu Kashmir की सरकार को इन बच्चों को लेकर फैसला लेना होगा। कोविड नाइन्टीन तो है, उससे लड़ाई लड़ते रहना है, लेकिन उसका कतई भी ये मतलब नहीं है कि स्कूल एजुकेशन विभाग इस कोविड नाइन्टीन को लेकर स्कूल बंद रखे और स्कूल खोलने का फैसला न ले, क्योंकि आपको मैं बता रहा हूं कि सबसे ज़्यादा नुकसान स्कूल एजुकेशन विभाग में इन बच्चों को हो रहा है जो नए बच्चे हैं, जिनको स्कूल जाकर पढ़ना है, जिनको स्कूल जाकर सब कुछ सीखना है, जिनको मैनर्स सीखने हैं, उठना बैठना बात करना, ये सब कुछ जो है एक कंट्रोल्ड एनवायरनमेंट, जब तक आप टीचर की टीचर की छत्र छाया में नहीं रहते तो बड़ा मुश्किल है। घर में माँ बाप का प्यार भी होता है, घर में माँ बाप और बहुत ज़्यादा लाड प्यार करते हैं, उस लाड प्यार से थोड़ी देर के लिए बच्चे को दूर रखना, टीचर की गाइडेंस में और टीचर के पास रखना, उससे बहुत कुछ बच्चे को सीखने को मिलता है। माँ की गोद पहली क्लास होती है, माँ की गोद पहला स्कूल होता है, लेकिन उसके बाद जो असली स्कूल है, उस असली स्कूल में जब बच्चा जाता है, वहाँ जो कुछ वो सीखता है उससे उसकी जो पर्सनैलिटी है और ज़्यादा निखरती है, उससे उसका जो फ्यूचर है वो बनता है। और उससे सबसे बड़ी बात यह है कि जो एक कंस्ट्रक्शन होती है एक इंडिविजुअल की, वो तब जाकर मुमकिन हो सकती है जब बच्चा स्कूल जाना शुरू करे। तो उम्मीद ये कि सरकार इन बच्चों को लेकर और ख़ासकर जो गांव देहात में ये बच्चे रहते हैं, इनको लेकर जल्द कोई फैसला लेगी।